त्योहारों की खास बात यह है कि ढेर सारी मिठाइयाँ बनाई जाती हैं और एक दूसरे को बांटी जाती हैं। होली हो, दिवाली हो या फिर कोई भी फेस्टिवल हो। तो आज हम बनाएंगे एक बहुत ही जल्दी से तैयार होने वाली मिठाई और जो लक्ष्मी माता को भी बहुत प्रिय होती है। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाने की तैयारी। हमें लेना है आधा टेबल स्पून घी, उसको एक पैन में डाल देना है। जब ये घी हमारा मेल्ट होने लगेगा तब हम इसमें ऐड करेंगे नारियल। जी हाँ, आज हम बनाएंगे सूखे नारियल के लड्डू। अगर आपके पास में पूजा वाला नारियल है आप उसको भी ग्रेट करके लड्डू बना सकते हैं। मैं आज आपको दोनों नारियल को एक साथ मिक्स करके लड्डू बनाना बताऊंगी। ये देखिए, ये हमने लिया है डेसिकेटेड कोकोनट, जिसको कहते हैं नारियल का बुरादा। अब हमने लिया है ये आधा कप के बराबर पूजा वाला नारियल होता है ना, उसको ग्रेट करने के बाद में अब हम इसको मिक्स करेंगे। एक से दो मिनट के अंदर ये अच्छे से भुन जाएगा। इसको भूनना है हमें, लेकिन बहुत ज़्यादा टाइम नहीं भूनना है और हमें सिम फ्लेम पर इसको भूनना है ताकि इसका कलर चेंज नहीं हो। लड्डू हमें वाइट ही बनाकर तैयार करने हैं। देखने में भी अच्छे लगते हैं नारियल के लड्डू और खाने में तो बहुत ही टेस्टी भी होते हैं। ये देखिए, हम इसको इस तरह से भूनेंगे। एक से दो मिनट हमें सिम फ्लेम पर इसको भूनना है और ये इस तरह का कलर लेकर आ जाता है। बहुत ज़्यादा गोल्डन इसको नहीं करना है। ये देखिए, इसको ऐसे चलाते रहेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे दूध। मैंने लिया है डेढ़ कप नारियल और मैं इसमें ऐड करूँगी डेढ़ कप के बराबर दूध। एक कप दूध इसमें जा चुका है, आधा कप दूध हम इसमें और डालेंगे। ये देखिए, इस तरह से अब हम इसको मिक्स करेंगे जब तक ये थिक कंसिस्टेंसी में नहीं आ जाता है। इसको चलाएंगे दो से तीन minute SIM to medium flame पर। ये देखिए, इसको इस तरह से चलाते रहेंगे। सिम फ्लेम पर गैस को रखते हुए चार से पाँच मिनट इसको अच्छे से हमें पका लेना है ताकि ये एक थिक कंसिस्टेंसी में आ जाए। ये देखिए, इसको चलाते रहना है, नहीं तो हमने दूध डाला है, ये नीचे चिपकना शुरू हो जाएगा। आप देख सकते हैं चार मिनट हो चुके हैं, ये इस तरह का हो गया है। अभी हम इसको एक मिनट और पकाएंगे ताकि ये इससे और ज़्यादा थिक हो जाए। अब हम इसमें इस दौरान ऐड करेंगे आधा कप से भी कम चीनी। आप मीठा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, कम या फिर ज़्यादा। ये देखिए, अब चीनी भी इसमें मेल्ट होगी तो लगातार चलाते रहना है। ये देखिए, इस तरह से इसको नीचे लगने नहीं देना है, ये नीचे चिपक जाएगा अगर हम इसको नहीं फ्राएंगे तो। नारियल के लड्डू में खोया भी डाला जाता है, मिल्क पाउडर से भी नारियल के लड्डू बनाए जाते हैं। आप चाहें तो कंडेंस मिल्क के साथ भी नारियल के लड्डू बना सकते हैं, या फिर अगर आप कुछ भी नहीं ऐड करना चाहते तो ऐसे भी नारियल के लड्डू बनाए जा सकते हैं। लेकिन आज हम जो लड्डू बनाएंगे उसमें ऐड करेंगे मिल्क पाउडर। आप देख सकते हैं ये मिल्क पाउडर लिया है, आप कोई भी मिल्क पाउडर यूज़ कर सकते हैं। मैं इसमें डालूंगी एक कप के बराबर मिल्क पाउडर। अगर आपके पास में खोया है तो आप खोए के साथ भी लड्डू बना सकते हैं। ये देखिए, अब हम मिक्स करेंगे मिल्क पाउडर को इसमें अच्छे से, इसमें कोई भी लम्स ना रहे।
याद रहे, फ्लेम को हमें सिम पर ही रखना है ये मिक्सचर बनाते हुए। ये देखिए, अब इसको भी एक से दो मिनट लगेंगे अच्छे से थिक कंसिस्टेंसी में आने के लिए। ये देखिए, इसको भी हमें लगातार चलाते रहना है ताकि मिल्क पाउडर नीचे नहीं चिपके। इस दौरान हम इसमें ऐड करेंगे एक टी स्पून के बराबर घी फिर से, ताकि ये नीचे चिपकेगा नहीं और इसमें एक अच्छी शाइन भी आएगी। आप देख सकते हैं ये थोड़ा थिक होने लगा है मिल्क पाउडर गिरने के बाद में। अब मैं आपको दिखाती हूँ, दो मिनट के बाद में ये पूरा थिक हो जाएगा। ये देखिए, ये एक डो फॉर्म में आ चुका है। अब हम गैस के फ्लेम को कर देंगे बंद। अगर आप बर्फ़ी बनाना चाहते हैं नारियल की तो आप कोई भी बर्फ़ी वाला मोल्ड ले सकते हैं घी से ग्रीस करने के बाद में। लेकिन मैं इसके लड्डू बनाकर तैयार करूँगी तो मैंने ली है एक प्लेट, उसमें डाला है एक टीस्पून घी और इसको अच्छे से फैला देंगे ताकि जब हम इसमें अपना बैटर ट्रांसफ़र करेंगे नारियल का तो वो नीचे चिपकेगा नहीं। ये देखिए, इसको हम थोड़ा सा फैला देंगे। पाँच से सात मिनट के अंदर ये अच्छे से ठंडा हो जाएगा, क्योंकि अभी सर्दी का मौसम चल रहा है तो ये आसानी से ठंडा हो। ये देखिए, इस तरह से हथेलियों के बीच में इसको गोल गोल घुमाते हुए जैसे लड्डू बनाते हैं, लड्डू बनाकर कर लेना है तैयार। ये देखिए, ये बिल्कुल गोल सुंदर नारियल का लड्डू बनकर तैयार हो चुका है। अब हम इसमें चारों तरफ से लगाएंगे नारियल का बुरादा। इससे ये देखने में भी सुंदर लगता है और नारियल के लड्डू खाने में तो बहुत ही टेस्टी होते हैं और इसको बिना मिलावट की मिठाई कहा जाता है। ये देखिए, अब हम इसको रख देते हैं। बिल्कुल इसी तरह से अब हम दूसरा लड्डू भी बनाकर तैयार करेंगे। इनको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, जल्दी से बनकर तैयार होने वाली मिठाई है और सब इसको एंजॉय करेंगे। आप जितने लोगों को खिलाएंगे कोई आपसे ये नहीं कहेगा कि आपके लड्डू टेस्टी नहीं है, क्योंकि नारियल मोस्टली सभी को पसंद होता है। ये देखिए, इस तरह से इसको भी हमने चारों तरफ से कोट कर दिया है बुरादे के साथ में। ये देखिए, इस तरह से हो चुका है, ये भी बनकर हो चुका है तैयार। कोई भी फेस्टिवल हो, आप बहुत जल्दी से नारियल के लड्डू बना सकते हैं, या जब भी कोई गेस्ट वगैरह आ रहा है घर पर, आपको बहुत जल्दी से कोई मिठाई का अरेंजमेंट करना है तो आप नारियल के लड्डू जल्दी से बना सकते हैं। ये देखिए, टेस्टी क्विक लड्डू बनकर हो चुके हैं तैयार। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना बिल्कुल मत भूलना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हिट the subscribe button, और कमेंट करके हमें ये भी बताना कि आपको कौन सी मिठाई सबसे ज़्यादा पसंद है। आप होली पर क्या ज़्यादा बनाते हैं या फिर दिवाली पर आप कौन सी मिठाई ज़्यादा खाते हैं।